बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to Medical Medics. Today our topic of our discussion is glycolysis. इससे पहले वाली वीडियो के अंदर हमने जनरल बात की थी कि हम डाइट से ग्लूकोज को कैसे सेल के अंदर लेके आएंगे और जो glycolysis का प्रोसेस होता है वो कहाँ पे टेक प्लेस कर रहा होता है। आज की वीडियो से हम शुरू करेंगे glycolysis के प्रोसेस को। तो जो glycolysis का प्रोसेस होता है इसमें दो फेज़ होते हैं। एक होता है energy investment phase, energy investment phase. Energy investment phase का क्या मतलब है कि इसके अंदर हम एटीपी को यूज़ कर रहे होंगे, यानी एटीपी को इन्वेस्ट कर रहे होंगे। जबकि दूसरा जो इसका फेज होता है वो होता है एनर्जी प्रोडक्शन फेज, यानी पहले हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं फिर हमें प्रोडक्ट मिल रहा है। अब ये जो एनर्जी इन्वेस्टमेंट फेज होते हैं इसके अंदर हमारे पास होती हैं फर्स्ट फाइव रिएक्शंस, यानी जो फर्स्ट फाइव रिएक्शंस होती हैं glycolysis के वो एनर्जी इन्वेस्टमेंट फेज के अंदर आती हैं और उसके बाद जो रिएक्शंस आएंगे वो एनर्जी प्रोडक्शन फेज के अंदर आएंगी। जनरल बात करें तो glycolysis के अंदर हमारे पास थ्री रेगुलेटरी steps होते हैं, थ्री रेगुलेटरी steps होते हैं। अब इन तीन रेगुलेटरी steps का क्या मतलब है कि हमारे पास थ्री रेगुलेटरी enzymes भी होंगे। इन enzymes और इन steps को हम बाद में दोबारा से भी रिवाइज करेंगे। अभी हम शुरू कर रहे हैं पहला स्टेप को। अब ये जो First Step होता है glycolysis का, इसके अंदर हम क्या कर रहे होते हैं कि ग्लूकोज को कन्वर्ट कर रहे होते हैं into the glucose six phosphate. अब यहाँ से हमारे पास आ गया था ग्लूकोज सेल के अंदर। तो सेल के अंदर हम इसकी सबसे पहले फॉस्फोराइलेशन क्यों कर रहे हैं? इसकी फॉस्फोराइलेशन हम इसीलिए करते हैं ताकि ये सेल के अंदर इंट्रैप हो जाए। ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट को हम इसकी फॉस्फोराइलेशन हमने इसीलिए की है क्योंकि ताकि हम इसको पोलर मॉलिक्यूल बना लें। अब ये जो पोलर मॉलिक्यूल होता है ये लिपिड बाई लेयर से क्रॉस नहीं कर सकता, तो इस तरह से हम इसको इंट्रैप कर लेते हैं सेल के अंदर। अब ये वाला जो स्टेप होता है जिसमें हम ग्लूकोज को ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट के अंदर कन्वर्ट कर रहे होते हैं, इसमें हमारे पास इन्वॉल्व होता है एंजाइम हेक्सोकाइनेज। उसके अलावा इन्वॉल्व होता है ग्लूकोकाइनेज, ग्लूकोकाइनेज। अब हेक्सोकाइनेजेस भी काफ़ी तरह के होते हैं, जिसमें मेन हमारे पास वन से थ्री तक होते हैं और हेक्सोकाइनेज फोर को ही हम कहते हैं ग्लूकोकाइनेज, यानी हेक्सोकाइनेज फोर को हम कह रहे हैं ग्लूकोकाइनेज। अब ये जो फॉस्फेट है ये हमें कहाँ से मिल रहा है? तो इसमें हम एनर्जी इन्वेस्ट करें तो एटीपी से एडीपी बन जाएगा और इसका जो फॉस्फेट होगा वो हम यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं तो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बन गया। उसके अलावा बात करें तो ये वाला जो स्टेप होता है ये होता है rate limiting step, rate limiting step. उसके अलावा ये इरिवर्सिबल भी है, इरिवर्सिबल।
मेटाबॉलिज्म को पढ़ने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि काइनेजेस और फॉस्फेटेजेस का क्या मतलब है। काइनेज एंजाइम हम तब यूज़ करते हैं जब हम फॉस्फोराइलेशन कर रहे होते हैं, यानी फॉस्फेट ग्रुप को ऐड कर रहे होते हैं, और फॉस्फेटेजेस हम तब यूज़ कर रहे होते हैं जब हम फॉस्फेट ग्रुप को रिमूव कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे हम इसीलिए हेक्सोकाइनेज यूज़ करें और ग्लूकोकाइनेज यूज़ करें। अब नेक्स्ट बात आती है कि हेक्सोकाइनेज और ग्लूकोकाइनेज के हमारे पास कोई डिफरेंसेस होते हैं, उनको देख लेते हैं। ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि हेक्सोकाइनेज और ग्लूकोकाइनेज के डिफरेंसेस बताने होते हैं। इसको हम टैबुलेटेड फॉर्म के अंदर लिखेंगे, हेक्सोकाइनेज एंड ग्लूकोकाइनेज। सबसे पहले तो बात करें तो जो हेक्सोकाइनेज होता है ये प्रेजेंट होता है ऑल टिश्यूज़ के अंदर, यानी बॉडी के तमाम टिश्यूज़ के अंदर ये हेक्सोकाइनेज प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट ग्लूकोकाइनेज की बात करें तो ये प्रेजेंट होता है लिवर के अंदर, उसके अलावा ये प्रेजेंट होता है बीटा सेल्स ऑफ पैंक्रियाज के अंदर। ये पहला डिफरेंस हो गया। उसके बाद केएम की बात कर लेते हैं। केएम एक, एक ऐसी कंसंट्रेशन होती है जहाँ पे हम वी मैक्स का हाफ अटेन कर रहे होते हैं। तो केएम की बात करें हेक्सोकाइनेज के केस में तो वो होती है लो, जबकि ग्लूकोकाइनेज की जब हम बात करते हैं तो वो होती है हाई। उसके अलावा अफिनिटी की बात कर लेते हैं कि ग्लूकोज के लिए इसकी कितनी अफिनिटी है। इसकी अफिनिटी है हाई, इसीलिए तो वो जल्दी अटेन कर रहा है, लो कंसंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट के ऊपर ये अटेन कर रहा है, और इसकी अफिनिटी है लो। नेक्स्ट बात कर लेते हैं वी मैक्स की। वी मैक्स, वी मैक्स का मतलब है कि ये कितनी जल्दी, कितनी देर में बाइंड करके प्रोडक्ट बना रहा है, तो इसको हम वी मैक्स कहते हैं। इसका जो, जो हेक्सोकाइनेज होता है इसका वी मैक्स लो होता है, जबकि जो ग्लूकोकाइनेज है इसका वी मैक्स हाई होता है। तो ये फोर्थ डिफरेंस आ गया। फिफ्थ डिफरेंस की बात करें तो इंसुलिन का इफेक्ट, इफेक्ट ऑफ इंसुलिन, इस पे कोई इफेक्ट नहीं होता, यानी हेक्सोकाइनेज पे कोई इफेक्ट नहीं है और ग्लूकोकाइनेज पे इसका इफेक्ट होता है, यानी यस। नेक्स्ट हम इसके सबस्ट्रेट की बात कर लेते हैं। तो हेक्सोकाइनेज के लिए सबस्ट्रेट होते हैं ग्लूकोज, उसके अलावा गैलेक्टोज। जब हम मेटाबॉलिज्म में आगे बढ़ेंगे तो हमें ये वाले पॉइंट समझ भी आएंगे। फ्रुक्टोज, तो ये इसके तीन सबस्ट्रेट होते हैं। जबकि जो ग्लूकोकाइनेज होता है इसका सबस्ट्रेट एक ही होता है, that is glucose. Next difference आता है कि इसको कौन से फैक्टर एलोस्टेरिकली इनहिबिट कर रहे होते हैं। तो allosterically inhibiting factor, allosterically inhibiting factors कौन कौन से हैं?
तो हेक्सोकाइनेज के केस में तो आ जाता है glucose six phosphate, glucose six phosphate, और जो ग्लूकोकाइनेज होता है उसको एलोस्टेरिकली इनहिबिट कर रहा होता है फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट। अब ये फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट कहाँ से आ गया, इसको समझ लेते हैं। ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट हमने बनाया था। अब ये जो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट होता है यही जाके जब इसकी कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाती है तो यही जाके इनहिबिट कर देता है हेक्सोकाइनेज को, जबकि जो ग्लूकोकाइनेज होता है इसको इनहिबिट करता है फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट। जो इसका नेक्स्ट स्टेप होगा ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का से अगला जो स्टेप होगा उसमें हम बना रहे होते हैं फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट। अब ये जो फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट होता है ये जाके इनहिबिट करता है ग्लूकोकाइनेज को। तो ये हमने बात की है एलोस्टेरिकली इनहिबिटिंग फैक्टर की। तो इस तरह से हम ये फाइव टू सिक्स पॉइंट या सेवन पॉइंट जितने भी बने हैं ये डिफरेंसेस हम एग्जाम के अंदर लिखेंगे। नेक्स्ट ग्लूकोकाइनेज के बारे में कुछ पॉइंट्स आती हैं। ग्लूकोकाइनेज, तो ये जो ग्लूकोकाइनेज होता है इसको हम ग्लूकोज सेंसर भी बोलते हैं। ग्लूकोज सेंसर क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि ये दो ऐसी जगह पे प्रेजेंट होता है जहाँ पे हम ग्लूकोज की कंसंट्रेशन को सेंस करके आगे से रिस्पॉन्स दे रहे होते हैं। कहाँ कहाँ पे प्रेजेंट होता है? एक हमने कहा कि ये बीटा सेल्स ऑफ पेंक्रियास के अंदर प्रेजेंट होता है, बीटा सेल्स ऑफ पेंक्रियास। अब बी, बीटा सेल्स ऑफ पेंक्रियास का काम ये होता है कि ये इंसुलिन को सिक्रीट कर रहे होते हैं। इंसुलिन का काम क्या होता है कि ये ग्लूकोज की कंसंट्रेशन को फिर आगे से कम कर देता है। तो इस वजह से हम इसको ग्लूकोकाइनेज को ग्लूकोज सेंसर कह रहे हैं। बीटा सेल्स में प्रेजेंट होता है। उसके अलावा ये प्रेजेंट होता है हाइपोथैलेमस के अंदर, हाइपोथैलेमिक सेल्स के अंदर, हाइपोथैलेमिक सेल्स के अंदर। अब हाइपोथैलेमिक सेल्स के अंदर ये ग्लूकोज सेंसर के तौर पर कैसे एक्ट करता है कि ये एंड्रो एंड्रोनर्जिक रिस्पॉन्स करवा रहा होता है, यानी ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के अंदर हाइपोथैलेमस इन्वॉल्व होता है, यानी ये कोई ऑटोनोमिक रिस्पॉन्स करवा रहा होता है हाइपोग्लाइसीमिया या हाइपरग्लाइसीमिया के अंदर। तो ये ग्लूकोकाइनेज का ग्लूकोज सेंसर के तौर पर कैसे रोल प्ले होता है उसको देख लिए। नेक्स्ट हम ग्लूकोकाइनेज की डेफिशिएंसी की बात कर लेते हैं। तो जब ग्लूकोकाइनेज की हमारे पास म्यूटेशन हो जाएगी, म्यूटेशन की वजह से हमारे पास एक डिजीज़ होती है जिसको हम कहते हैं मोडी। अब इसका क्या मतलब है? Maturity onset diabetes mellitus of the young. अब ये जो मोडी होता है इसके अंदर क्या होता है कि हाइपरग्लाइसीमिया हो रहा होता है। हाइपरग्लाइसीमिया क्यों हो रहा है कि ग्लूकोकाइनेज का काम ये होता है कि ये ग्लूकोज सेंसर के तौर पर एक्ट कर रहा होता है। अब तो जब ये ग्लूकोकाइनेज ही नहीं होगा तो बीटा सेल्स कैसे रिकॉग्नाइज करेंगे कि ग्लूकोज की कंसंट्रेशन हाई है? तो जब वो रिकॉग्नाइज ही नहीं करेंगे तो वो इंसुलिन को भी सिक्रीट नहीं करेंगे। इंसुलिन सिक्रीट नहीं होगी तो ब्लड में ग्लूकोज का लेवल हाई हो जाएगा, जिसकी वजह से हाइपरग्लाइसीमिया हो जाएगा।
नेक्स्ट ग्लूकोकाइनेस के बारे में वो ये कह रहे हैं कि इसको रेगुलेट करने के लिए एक प्रोटीन होती है जिसको हम कहते हैं ग्लूकोकाइनेस रेगुलेटरी प्रोटीन। इस ग्लूकोकाइनेज रेगुलेटरी प्रोटीन का काम ये होता है कि जब कंसंट्रेशन ऑफ ग्लूकोज लो होती है तब ये ग्लूकोकाइनेस को अपने साथ बाइंड करके रख रही होती है, यानी ये उसको इनएक्टिव करके रख रही होती है। लेकिन जब कंसंट्रेशन ऑफ ग्लूकोज बहुत ज़्यादा हो जाती है तो ये उस ग्लूकोकाइनेस को अपने से अलहदा कर लेती है और वो सेल के अंदर आकर अपने फंक्शन परफॉर्म करने लग जाता है। तो ये उस रेगुलेटरी प्रोटीन की बात होगी। उसके बाद वो एक ग्राफ को डिस्कस करते हैं जिसमें हम के एम और वी मैक्स ऑफ ग्लूकोकाइनेज और हेक्सोकाइनेज को देखेंगे। इस ग्राफ के अंदर हमारे पास वाई एक्स एक्सिस पे आता है ग्लूकोज की कंसंट्रेशन, ग्लूकोज की कंसंट्रेशन, जबकि वाई एक्सिस पे आती है एंजाइम एक्टिविटी, एंजाइम एक्टिविटी। इसमें जो कर्व होगा ग्लूकोकाइनेज के लिए वो कुछ इस तरह से होगा, जबकि जब हम हेक्सोकाइनेज की बात करते हैं तो वो कुछ इस तरह से होगा। अब हम इसका के एम निकाल लेते हैं। K M half of the V max होता है, तो यहाँ पे करके कुछ इस तरह से आएगा। ये ग्लूकोकाइनेज के था और ये हेक्सोकाइनेज के लिए। तो इसमें हम देख सकते हैं कि जो ग्लूकोकाइनेज है उसका के एम हाई है, जबकि जो हेक्सोकाइनेज है उसका के एम कुछ यहाँ पे करके आएगा। हेक्सोकाइनेज का के एम कम है। उसके अलावा वी मैक्स की बात कर लेते हैं। वी मैक्स भी देख सकते हैं कि ये यहाँ पे करके वी मैक्स आएगा। वी मैक्स ऑफ ग्लूकोकाइनेज ज़्यादा है, जबकि वी मैक्स ऑफ हेक्सोकाइनेज हमारे पास कम है। तो ये बात होगी ग्लूकोकाइनेज और हेक्सोकाइनेज की। तो ये हमने first step of the glycolysis को देख लिया, जिसके अंदर हमने ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बना ली। एंजाइम हमने हेक्सोकाइनेज और ग्लूकोकाइनेज यूज़ किए। अब नेक्स्ट पार्ट की वीडियो के अंदर हम नेक्स्ट स्टेप से आगे प्रोसीड करेंगे। If you like this video then kindly share it with your friends and subscribe to my channel.